studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों लगता है Constitutional Crisis जैसा सिचुएशन क्रिएट हो गया है सेंट्रल गवर्नमेंट और केरला सरकार के बीच में, क्योंकि मुझे याद नहीं है कि लास्ट टाइम कब हुआ होगा कि जब किसी राज्य सरकार ने प्रेसिडेंट के ऊपर, जी हां प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो कि इस समय द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उनके ऊपर कोई केस दर्ज कराया हो। यहां पर आप खबर देख सकते हो, Kerala government sues President Murmu for withholding assent for bills. तो इसी के बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। बेसिकली यहां पर केरला सरकार ने एक तो जो गवर्नर हैं आरिफ साहब केरला के अंदर, उनके ऊपर और साथ ही साथ जो प्रेसिडेंट हैं उनके ऊपर कुछ आरोप लगाए हैं और देखते हैं इसको लेकर Supreme Court आगे क्या कहेगा। लेकिन इस पूरे मामले को जानना काफी जरूरी है कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। चलिए इसके बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं अभी हमारा होली सेल चल रहा है, मतलब कि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मार्च तक आपके पास समय है। अगर आप कोई भी बैच लेते हैं study iq पर, जैसे हमारा जीएस फाउंडेशन का बैच हो गया, इसके अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है। पर्सनल मेंटरशिप यहां पर आपको मिलता है ताकि कभी भी कोई भी डाउट हो आप उनसे पूछ सकें। और ऑप्शनल के बैचेस सभी पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। बस आप हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। देखिए बहुत ही अनप्रेसिडेंट मूव बताया जा रहा है जहां पर Kerala Government ने आज ही ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी के ऊपर Supreme Court में केस दर्ज कराया है। और कारण यह बताया जा रहा है केरला सरकार के द्वारा कि मुर्मू जी ने चार बिल्स जो कि केरला लेजिस्लेचर के द्वारा पास किए गए थे उसको बिना किसी रीजन दिए अभी तक पास नहीं किया है, मतलब विथहोल्ड कर दिया है। कहने का मतलब यह है, आपको पता ही होगा कि हमारे यहां पर कानून कब बनता है। जैसे कि मान लीजिए राज्य के अंदर क्या होगा कि जो राज्य की लेजिस्लेटिव असेंबली है जब उस कानून को पास कर देती है, ठीक है, तो वहां पर फाइनली गवर्नर के पास वो पूरा मामला जाता है, गवर्नर को साइन करना होता है और उसके बाद यहां पर जो है आपका नोटिफिकेशन आ जाता है और वो कानून बन जाता है। लेकिन मान लीजिए अगर केरला सरकार ने कोई केरला लेजिस्लेटिव असेंबली में पास करा दिया बिल और वो बिल गया गवर्नर के पास और गवर्नर ने वो जो बिल है वो दे दिया प्रेसिडेंट को, उसको देखने के लिए, समझने के लिए कि क्या हमें इसको पास करना चाहिए कि नहीं, और प्रेसिडेंट उसको पास नहीं करेंगे जब तक, तब तक ये आपका कानून नहीं बन सकता है। तो यहां पर केरला सरकार बेसिकली ये कह रही है कि एक तरफ केरला के जो गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, उन्होंने बहुत लंबे समय तक जो पूरा बिल है उसको रखा हुआ था अपने पास, उसको ना तो पास किया ना तो रिटर्न किया, मतलब कुछ भी नहीं किया, और लंबे समय के बाद अपने पास रखने के बाद उसको सौंप दिया प्रेसिडेंट को, और अब जो प्रेसिडेंट हैं वो उसको अपने पास रखी हुई हैं और वो उसको पास नहीं कर रही हैं। और इसीलिए अगर आप देखोगे तो केरला ने Supreme Court में जो रिट पिटीशन फाइल की है उसके अंदर तीन लोगों की ओर से एक तरह से रिस्पांस मांगा गया है। और वो तीन कौन है? देखो, एक तो है सेक्रेटरी टू द प्रेसिडेंट. अब आपको पता ही होगा कि जो आर्टिकल हमारा 361 है, आर्टिकल 361 के तहत हमारे देश में दो ऐसे पद होते हैं जिसमें आप कहीं पर भी कोर्ट जो केस है वो नहीं चल सकता। एक तो ऑब्वियस सी बात है गवर्नर के ऊपर और साथ ही साथ यहाँ पर प्रेसिडेंट के ऊपर, ठीक है, उनके ऊपर केस नहीं चलाया जा सकता। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो सेक्रेटरी टू द प्रेसिडेंट हैं उनके ऊपर एक तो रिस्पांस मांगा गया उनसे, फिर दूसरा केरला गवर्नर से रिस्पांस मांगा गया है और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी से रिस्पांस मांगा गया है, ठीक है। ये पिटीशन केरला सरकार ने डाला है और केरला की तरफ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो टॉप कोर्ट के लॉयर हैं, सीनियर लॉयर हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स की जानकारी रखते हैं, वो पार्टिसिपेट करेंगे और सी के शशि वो पार्टिसिपेट करेंगे। तो देखना होगा आगे चलकर Supreme Court इसको लेकर क्या कहता है। लेकिन क्वेश्चन अब यहां पर यह है कि केरला सरकार ने जो पिटीशन डाला है उसके अंदर उन्होंने क्या कहा है। देखो, उसके अंदर उन्होंने यह बोला है कि पिछले दो साल के अंदर, ठीक है, साल भर से लेकर दो साल के अंदर केरला सरकार ने बहुत सारे बिल्स पास किए थे, उसमें से कई जो बिल्स हैं वो एक तरह से पास नहीं किए जा रहे हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। इसकी वजह से यहां पर जो पूरा फेडरल स्ट्रक्चर है हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल का वो एक तरह से डिसरप्ट हो गया है। साथ ही साथ केरला सरकार ने यह भी कहा है जो भी हमने बिल पास कराए हैं लेजिस्लेटिव असेंबली से वो हमारे डोमेन में आता है, वो राज्य के डोमेन में आता है। हाँ, अगर मान लो केरला सरकार कोई ऐसा बिल पास कराती जो कि डायरेक्टली पूरे भारत के ऊपर इंपैक्ट करता, ठीक है, कोई संवैधानिक पद के ऊपर इंपैक्ट करता, तब तो चलो हम यहाँ पर आ, कह देते कि आ, ये जो बिल है वो प्रेसिडेंट जब तक साइन नहीं करेंगे तब तक वो नहीं हो पाएंगी। लेकिन जो हमने यहाँ पर बिल पास कराए थे वो पूरी तरह से राज्य के अंडर में आती है, इसलिए प्रेसिडेंट का कोई हक नहीं बनता कि उसको वो विथहोल्ड कर लें, मतलब रोक लें अपने पास। तो ये एक तरह से पिटीशन बोला क्या है केरला सरकार ने प्रेसिडेंट के ऊपर। और दूसरा यहां पर गवर्नर के ऊपर भी काफी बड़ा आरोप लगाया है केरला सरकार ने। देखो, गवर्नर को लेकर अगेन क्या कहा है, देखो एक चीज मैं आपको यहां पर और बता देता हूं। क्या होता है कि मान लो जो गवर्नर हैं उनके पास कई सारी पावर होती हैं, जिसके बारे में मैं आपसे और आगे बताऊंगा वीडियो में। तो जिसमें से क्या होता है कि अगर मान लो कोई राज्य सरकार बिल पास कर रही है और वो बिल जो है डायरेक्टली इंपैक्ट करता है उस राज्य सरकार और यूनियन ऑफ इंडिया को लेकर, मान लो कोई ऐसा बिल है जो कि डायरेक्टली हाई कोर्ट की पावर को कम कर सकता है, ठीक है, तो वो सारे जो बिल होते हैं वो गवर्नर हमेशा उनके ऊपर जिम्मेदारी है कि वो बिल को पास ना करने दें, मतलब गवर्नर जो है वो बिल को अपने पास रख लें और प्रेसिडेंट को सौंप दें ताकि अल्टीमेटली प्रेसिडेंट जो है उसका डिसीजन ले सकें। आई होप आप ये समझ रहे होंगे। तो यहां पर केरला सरकार बार बार Supreme Court में जो कह रही है वो यही है कि एक तरह से जो भी हम बिल पास कर रहे हैं वो यूनियन ऑफ इंडिया के ऊपर इंपैक्ट नहीं कर रहा है, इसकी वजह से यहां पर कोई हक नहीं बनता कि जो गवर्नर है वो हमारे सारे बिल्स को लेकर बैठ जाएं और उसको क्लियर ना करें, क्योंकि जब तक वो क्लियर नहीं करेंगे कानून नहीं बनेगा। और साथ ही साथ जो भी गवर्नर ने अभी तक किया है केरला के अंदर, उसकी वजह से जो थ्री ऑर्गन्स ऑफ स्टेट हैं, आपको पता ही है, that is executive, legislature, जुडिशरी, वो एक तरह से काफी ज्यादा इम्बैलेंस हो गई है। ऐसा नहीं करना चाहिए। मतलब कि अगर कोई लेजिस्लेटिव असेंबली बिल पास कर रही है तो और उस बिल को इंट्रोड्यूस किया जाता है लेजिस्लेटिव असेंबली में और उसको पास किया जाता है, तो यहां पर फाइनली जिम्मेदारी बनती है गवर्नर की कि वो उसको क्लियर कर दें, उसको लेकर बैठने का कोई हक नहीं बनता। फिर इसके साथ साथ अब आप देखिए केरला ने ये भी कहा है कि संविधान का भी वॉयलेशन किया गया इसके अंदर। बेसिकली वो ये कह रहे हैं कि आर्टिकल 14 आपको पता है राइट टू इक्वालिटी, फिर आर्टिकल 200 और 201, मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में आगे कि आर्टिकल 200 है क्या हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का। तो केरला ये कह रही है कि देखिए आप बिल लेकर बैठ गए हो, उसको पास नहीं करो and without giving any reason, आप रीजन भी नहीं दे रहे हैं, तो इसकी वजह से ये बहुत ज्यादा आर्बिट्री मैनर में काम किया जा रहा है। इसकी वजह से जो केरला की सरकार है वो फंक्शन नहीं कर पा रही है। So the actions of the governor lack bona fides and not in good faith. ये गुड फेथ में नहीं था जो भी केरला के गवर्नर ने किया है। Hence the reference of the bills to the president has to be held to be unconstitutional. मतलब कि यहां पर जो, जो बिल्स गवर्नर ने प्रेसिडेंट को सौंपे हैं, ट्रांसफर किए हैं, उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर देना चाहिए, ऐसा केरला सरकार की मांग है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार ये बिल्स कौन से हैं, कितने बिल्स हैं जो कि गवर्नर ने अपने पास रख लिए थे और फिर सौंप दिए प्रेसिडेंट को, वो मैं आपको थोड़ा सा जानकारी दे देता हूं। देखो एक्चुअली क्या हो रहा है केरला के अंदर और कुछ ऐसे राज्य में जहां पर सेंटर में बीजेपी और उस राज्य में किसी और स, स, कोई और पार्टी की सरकार है। तो जैसे केरला में आपको पता है यहाँ पर जो लेफ्ट की सरकार है, तो उनके बीच में और जो गवर्नर हैं आरिफ साहब के बीच में चीजें सही ढंग से नहीं चल रही थी। तो पिछले दो साल में बताया जाता है कि करीब आठ ऐसे बिल थे, टोटल एट ऐसे बिल थे जो आरिफ मोहम्मद खान ने अपने पास रख लिया था, उसको कंसेंट नहीं दे रहे थे। और इसी को लेकर क्या हुआ, पिछले साल गवर्नमेंट, केरला की सरकार Supreme Court गई थी कि यहां पर गवर्नर जो है वो हमारे बिल्स को रख लिए हैं, उसको कुछ भी नहीं कर रहे हैं और जिसकी वजह से वो बिल पास नहीं हो पा रहा है, कानून नहीं बन पा रहा है। तो इसको लेकर देखो Supreme Court ने जस्ट एक हिदायत दी थी केरला गवर्नर को कि आप प्लीज इसके ऊपर एक्शन लीजिए ताकि जो लॉ मेकिंग का कोर्स है वो नॉर्मल कोर्स है वो लगातार चलता रहे। तो इसको देखते हुए देखिए आरिफ मोहम्मद खान ने क्या किया, आठ बिल में से जो एक बिल है वो आपका पास कर दिया और वो बिल था आपका केरला पब्लिक हेल्थ बिल, और बाकी का जो सात बिल है ना, सेवन बिल्स है, उसको प्रेसिडेंट को एक तरह से प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर दिया कि वो जब तक प्रेसिडेंट क्लियर नहीं करेंगे तब तक वो कानून नहीं बन सकता। ठीक है, अब देखिए क्या होता है, अभी जस्ट पिछले महीने की बात है, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फरवरी की खबर है, आप देख सकते हो, प्रेसिडेंट अप्रूव्स केरला लोक आयुक्त बिल। इसमें क्या होता है कि प्रेसिडेंट के पास जो टोटल सात बिल गए उसमें से प्रेसिडेंट ने क्या किया, सिर्फ एक बिल को क्लियर कर दिया और वो बिल था केरला लोकायुक्त अमेंडमेंट बिल, जिसमें क्या था, इस बिल में बेसिकली क्या था कि एंटी करप्शन जो वॉचडॉग है, जैसे आपने लोकपाल के बारे में सुना होगा, लोकपाल सेंटर में होता है, लोकायुक्त स्टेट में होता है। तो लोकायुक्त की जो पावर है वो एक तरह से कम कर दी गई। मतलब लोकायुक्त अगर कोई रिपोर्ट भेजेगी सरकार को तो वो सरकार अपने हिसाब से डिसाइड कर सकती है कि एक्सेप्ट करना है कि नहीं। तो वो जो पावर कम करने वाला बिल था वो तो एक तरह से प्रेसिडेंट ने क्लियर कर दिया। लेकिन बाकी के जो कुछ बिल्स थे, जैसे यूनिवर्सिटी से रिलेटेड बिल थे, आप देख सकते हो Kerala university laws, university law amendment bill 2022, ये सारे बिल्स को एक तरह से जो प्रेसिडेंट है उन्होंने क्लियर नहीं किया और इसीलिए अभी भी करीब छह ऐसे बिल हैं जो कि प्रेसिडेंट के पास रखे हुए हैं। तो आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि यहां पर कौन से बिल हैं, क्या है जो कि प्रेसिडेंट के पास है। अब क्वेश्चन फाइनली यहां पर यह है वीडियो के एंड करने से पहले कि आखिरकार कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है। मैंने आपको बोला ना जो आर्टिकल 200 है ये क्या है बेसिकली। देखो हमारे संविधान का आर्टिकल 200 क्या कहता है, when a bill passed by a state legislature, कोई भी बिल अगर राज्य सरकार अपने असेंबली से पास कराती है तो उसको गवर्नर के पास भेजा जाता है साइन करने के लिए, तभी वो कानून बनेगा। तो गवर्नर के पास देखो अब चार ऑल्टरनेटिव होते हैं। वो चार ऑल्टरनेटिव क्या है? गवर्नर के पास एक तो पावर है कि हाँ चलो वो बिल आया उनके पास, उनको सिंपली क्लियर कर दो, तो चलो जब वो गवर्नर ने बिल क्लियर कर दिया तो वो कानून बन जाएगा। फिर दूसरा ऑप्शन है withhold assent to the bill. Withhold assent मतलब एक तरह से बिल को रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। फिर तीसरा ऑप्शन है मे रिटर्न द बिल. जो बिल है, अब आपको पता होगा हमारे संविधान में मनी बिल को रिटर्न नहीं किया जा सकता, तो ऑब्वियस सी बात है मनी बिल कभी रिटर्न होता नहीं है क्योंकि पहले ही परमिशन ले ली जाती है गवर्नर से। तो यहां पर बिल को रिटर्न कर दीजिए। अब क्या होता है कि अगर आपने एक बार बिल को रिटर्न कर दिया तो फिर दूसरी बार आता है तो फिर वो दूसरे प्रोविजंस लग जाते हैं, मैं उसमें नहीं जाऊंगा। लेकिन ये तीसरा ऑप्शन है कि गवर्नर उस बिल को जो है रिटर्न कर सकते हैं। और चौथा ऑप्शन है may reserve the bill for the consideration of the president, कि गवर्नर ये कह देंगे कि ये जो बिल है उसको अभी हम कुछ नहीं करते हैं, इसको प्रेसिडेंट के पास भेज देते हैं और प्रेसिडेंट जैसा बोलेंगे वैसा हम कर लेंगे। तो ये चार ऑप्शन होते हैं जो कि हमारे संविधान में बोले गए हैं फॉर द गवर्नर, क्या कर सकते हैं बिल के साथ। अब देखो क्या हुआ है कि अभी तक जो भी Supreme Court के जजमेंट्स आए हैं उसमें यह बोला गया है, Supreme Court ने यह कहा है कि गवर्नर अपने आप खुद से विथहोल्ड नहीं कर सकते और रिटर्न नहीं कर सकते बिल को। अल्टीमेटली गवर्नर जो है उनको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पर ही काम करना पड़ेगा। अगर मान लो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहते हैं कि हाँ ये बिल पास कर दो, ठीक है, तो वो बिल पास हो जाएगा। लेकिन हाँ, गवर्नर के पास भी कुछ डिस्क्रिशनरी पावर है, मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम फुल फ्रीडम मिल गई है कि जो भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कहेंगे वही गवर्नर को करना पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको बोल रहा था ना स्टार्टिंग में कि अगर मान लो स्टेट गवर्नमेंट अगर कोई ऐसा बिल पास करती है जिसमें हाई कोर्ट की पावर को रिड्यूस करने की कोशिश की जाती है, तो उस केस में गवर्नर को वो वो जो बिल है वो प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व करना ही पड़ेगा, मतलब गवर्नर तो उसको पास कर ही नहीं सकते। इस तरह की जब भी कोई चीज होती है तो गवर्नर वो पास नहीं कर सकते, उनको प्रेसिडेंट को भेजना ही पड़ेगा। लेकिन हाँ, कुछ और भी ऐसे बिल्स होते हैं जो कि हो सकता है कि पूरे भारत को इंपैक्ट कर जाए, मतलब यूनियन ऑफ यूनियन जो लॉ है, मान लो सेंटर ने कोई बिल पा, कानून पास किया हुआ है और वहीं पर जो मान लो स्टेट गवर्नमेंट कोई दूसरा कानून लेकर आ रही है सेंटर के विरोध में, तो उस तरह की भी जो चीजें हैं वो गवर्नर क्या कर सकते हैं, प्रेसिडेंट के लिए रिजर्व कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। लेकिन देखो अब यहां पर लूप होल क्या है। लूप होल ये है कि यहां पर कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में कोई टाइम लिमिट नहीं दी गई है। जैसे कि अभी ये वाले केस में क्या हुआ है, केरला वाले केस में, कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में बिल को भेज दिया गवर्नर के पास पास करा के। अब अब गवर्नर जो है उसको लेकर बैठे मैं मान लो छह महीना, साल भर, डेढ़ साल, दो साल, तो उसको लेकर कुछ नहीं किया गया था। तो इसी की वजह से यहां पर प्रॉब्लम आ जाता है। और अक्सर आपने सुना होगा पॉकेट वीटो के बारे में, मतलब बिल को कुछ मत करो, बस अपने पॉकेट में डाल लो, तो मतलब वेटिंग चलती रहेगी, एक तरह से वो कानून बन ही नहीं पाएगा कभी। और इसी की वजह से समय समय पर कोई ना कोई समस्या आती रहती है। तो आई होप दोस्तों अब आपको एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आ गया होगा कि आखिरकार केरला में चल क्या रहा है और उन्होंने प्रेसिडेंट मुर्मू के ऊपर एक तरह से यहां पर जो केस है वो Supreme Court में क्यों दर्ज किया है। अब देखते हैं Supreme Court में मामला जाता है तो एग्जैक्टली कैसे सुनवाई होती है, क्या अब रिस्पॉन्स आता है Supreme Court का। काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। खैर जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो जो रिपोर्ट है सीएजी की, CAG controller and auditor general of India, तो अगर मान लो कोई ऐसी रिपोर्ट है जो कि उस राज्य से रिलेटेड है, उसके अकाउंट से रिलेटेड है, तो सीएजी वो रिपोर्ट किसको सबमिट करेगी? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।